हेलो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको Enough जो वर्ड होता है उसका सही यूज़ बताऊंगी। इसके पहले वाले वीडियो में मैंने आपको टू का यूज़ बताया है, टी डबल ओ टू का यूज़ बताया है और वो किस पर्सपेक्ट में यूज़ किया जाता है वो भी बताया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप जाके देख सकते हैं, उसके बाद आपको ये वाली वीडियो और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगेगी। ओके, चलिए आइए शुरू करते हैं। आ, मैंने इसके पहले वाली वीडियो में बताया था कि Enough जो वर्ड होता है वो हम पॉजिटिव पर्सपेक्ट में देखते हैं और जो टू का यूज़ होता है वो नेगेटिव पर्सपेक्ट में होता है। ओके, और <clears throat> इसके साथ हम एग्जाम्पल देख लेते हैं कि हम Enough का यूज़ करते कैसे हैं, कहाँ कहाँ करते हैं। सबसे पहली बात एडजेक्टिव के लिए, एडजेक्टिव के साथ करते हैं। और मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि जो टू और Enough ये जो दोनों वर्ड हैं ये किसी भी क्वालिटी, अगर कोई भी क्वालिटी बताई जा रही है, जैसे यहाँ पे स्ट्रॉन्ग बताया जा रहा है, यहाँ पे फॉर्म बताया जा रहा है, तो ये उसको और ज़्यादा इन्हेंस करता है, उसका एक्सटेंट बताता है, उसकी डिग्री बताता है। ओके, उस, उस मैनर में उसको यूज़ किया जाता है। तो चलिए आइए देखते हैं। सबसे पहली बात कि Enough का यूज़ एडजेक्टिव के बाद होता है, अगर वो एडजेक्टिव के साथ यूज़ हो रहा है तो वो बाद में होता है, ना कि Enough लगा के और बाद में एडजेक्टिव लगाएं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, I am strong enough to lift the bucket. Okay, the jacket is warm enough for this weather. देखिए ये पॉजिटिव पर्सपेक्ट इसलिए है क्योंकि Enough का मतलब होता है कि जितना नीड है उतना ही वो क्वालिटी है, चाहे वो वार्म हो, चाहे वो स्ट्रॉन्ग हो, चाहे वो फैट हो, चाहे कुछ भी हो, कोई भी क्वालिटी बताई जा रही है तो जिस हद तक उसकी ज़रूरत है उतना ही वो है, तो हम Enough का यूज़ करते हैं। अगर ज़्यादा है, जैसे कि टू वार्म अगर हम यहाँ पे यूज़ करें, टू वार्म, मैंने आपको इसके पहले वाली वीडियो में एक एग्जांपल दिया था, the tea is too hot it burned my tongue, तो वहाँ पे था कि चाय बहुत ज़्यादा गर्म है, उससे जीभ जल गई। ओके, यहाँ पे है warm enough, the jacket is warm enough, यानी कि उतना ही गर्म है जितना कि चाहिए इस वेदर के लिए। ओके, तो इसलिए ये पॉजिटिव पर्सपेक्ट होता है और जो टू रहता है वो नेगेटिव पर्सपेक्ट में यूज़ होता है। वैसे ही यहाँ पे देख सकते हैं, the tea is sweet enough, the boy is tall enough to climb the tree. Okay, देखते हैं आगे। एडवर्ब के साथ इस, इसमें भी सेम है, एडवर्ब के बाद में Enough का यूज़ किया जाता है। Okay, Swapnil runs fast enough to win the race. उस वाले में क्या था, टू वाले एग्जाम्पल में क्या था, the boy runs too fast he may fall down. तो अब फास्ट रन्स फास्ट ये एक पॉजिटिव चीज़ है, लेकिन अगर उसके साथ टू जुड़ गया तो वो एक नेगेटिव पर्सपेक्ट में हो जाएगा और उसके साथ Enough जुड़ गया तो वो एक पॉजिटिव पर्सपेक्ट में आ जाएगा। ओके, She spoke boldly enough to be heard I had slept enough to be to feel fresh तो ये सारे के सारे पॉजिटिव पर्सपेक्ट्स में हैं, ठीक है? जितनी ज़रूरत है उतना ही है। अब नाउन के साथ इसका यूज़ देख लेते हैं। I have enough money in my bank account okay बहुत ज़्यादा पैसा नहीं, जितना चाहिए उतना ही है। I have enough money in my bank account I have enough food you can eat as well यहाँ पे बहुत ज़्यादा खाना नहीं है, उतना है कि आप भी खा सकते हो, मैं भी खा सकती हूँ। यहाँ पे ये बोला जा रहा है ओके अब टू मच फ़ूड हो जाता। सिमिलरली uh, मैंने मच और मेनी का भी डिफरेंस बताया कि कहाँ क्या चीज़ यूज़ होती है, किसके साथ यूज़ होता है ओके अब देखिए <clears throat> not enough इसका यूज़ थोड़ा सा डिफरेंट है Enough से, क्योंकि नॉट जो रहता है नॉट और Enough ये अलग अलग लगता है अलग अलग पार्ट में लगता है, एक साथ नहीं लगता है। जैसे I am not fast enough to reach there on time okay she is not kind enough to give them shelter अब देखिए, <clears throat> ये नेगेटिव पर्सपेक्ट में है क्योंकि ये नेगेटिव सेंटेंस है ओके यहाँ पे नॉट का यूज़ हो रहा है। I am not fast enough यानी कि I am too slow okay I am too slow to reach there on time इसका आप छोटे में यूज़ कर यूज़ देखेंगे तो ऐसे आप कर सकते हैं टू का टू का यूज़ करके Enough की जगह पे not enough की जगह पे आप टू स्लो लिख सकते हैं। वैसे यहाँ पे she is not kind enough यानी कि she is too cruel to give them shelter यानी कि वो उतनी दयालु नहीं है कि उन लोगों को अपने घर में जगह दे दे ओके बस इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अगर नहीं पता था तो दोनों का यूज़ जो कि टू और Enough का डिफरेंस यूज़ है जो मैंने बताया है अपनी दोनों वीडियोस में, अगर नहीं पता था तो एक लाइक तो बनता है और अगर पसंद आया होगा तो सब्सक्राइब भी कर दीजिए। कोई फालतू वीडियोस नहीं रहती हैं मेरे चैनल पे, नॉलेजेबल ही होती हैं, अगर आप देख सकते हैं, चेक कर सकते हैं। अगर पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you so much.